नमस्कार दोस्त, स्वागत है आपका हमारी यूटूब चानल दे दोस्तों, आज मैं आपके लिए जो वशीकरन लेके आई हूँ वो इतना सरल और इतना प्रचंड है कि आप सोचेंगे कि सर्फ ऐसे भी वशीकरन हो सकता है इतना सरल बिना किसी सामगरी से सर्फ एक मंत्र के माध्यम से तो सोचेंगे वो मंत्र कितना प्रचंड होगा जो सर्फ अपने आप में इतना प्रचंड है कि सर्फ जब आप उसका सिमरन करेंगे उस मंत्र का जाब करेंगे तो सामने वाला व्यक्ति आपका हो जाएगा कभी सोचा है आपने कि ऐसा भी हो सकता है बिना किसी सामगरी से क्योंकि सब कहते हैं वशीकरण बिना सामगरी के संभव नहीं है लेकिन हम आपके लिए ऐसे प्रचंड वशीकरन लेके आते हैं जो बिना सामगरी के हो सकते हैं क्योंकि हमारी कई माताएं बहने, कई पुरुष, कई भाई ऐसे हैं जो ये कहते हैं कि हम कोई सामगरी एक अत्वित नहीं कर सकते या माताय कहती हैं कि हम कहीं बाहर नहीं जा सकते लेकिन हमें वश्यकरण की अवश्यक्ता है क्योंकि हमारे घर की जो इस्तिती है वो बिगड़ गई है और हमें उस इस्तिरी को सुधाने के लिए एक वश्यकरण की अवश्यक्ता है इसके बिना हमारी घर की स्थिती सुधर नहीं सकती क्योंकि बहुत बुरा लगता है जब अपने दूर हो जाते हैं घर बे तो साथ रहते हैं लेकिन दिलों में दूरियां बहुत जादा बढ़ जाती हैं जी हां अगर इनी दूदियों को आप कम करना चाहते हैं या आप एक ऐसे व्यक्ति हैं जो एपनी प्रेमिका से बहुत प्यार करते हैं लेकिन आपकी प्रेमिका किसी और की तरफ आकर्शित हो रही हैं और आप नहीं चाहते कि वो किसी और से बात भी करें वो ताउम्र आपकी होकर रहें यह प्रेमी का ऐसा नहीं जाती अपने प्रेमी के लिए तो यह वशीकरन जो है इन सभी के लिए प्रचंड वशीकरन है इस विधी को ध्यान पूर्वक सुनिएगा सही प्रकाव से कीजेगा और एक और मेरी खास बात कि किसी भी गलत मंशा से वशीकरन का प्रयोग नहीं कीजेगा इसलिए वशीकरन विधी को करने से पहले कई बार सोच समझ कर इस विधी को अपनाईएगा मैं आपसे बार बार ये कहूंगी और वशीकरन का एक सबसे पहला नियम है कि जब आप वशीकरन कर रहे हों तो कोई आपको देखे ना कोई व्यक्ति आपके आसपास ना हो आप अकेले हो एक ऐसे स्थान पर हो जहां आप अकेले हो एक आँच्छित हो तब ही आप जो है इस विधी को कर पाएंगे इस विधी का असर पूर्ण रूप से हो पाएगा तो आईस समय ना बरबाद करते हुए मैं आपको पताती हूं कुझस सर्फ एक मंत्र के माधियम से कैसे आप किसी को अपने वश में कव सकते हैं दोस्तो पूरा दिन व्यतीत करने के बाद शाम को रात को जब आप मैं रात्री में सोने जाते हैं तो उस समय इस विधी को करना है और करना कैसे है आई ये बताते हैं जब आप अपने बेट पर अपने गदे पर जहां भी आप सोते हैं वहाँ पर बैठेंगे तो इस तरहां आशन लगा कर एक पर बैठें और अपने हिर्दे पर हाथ रख कर उस व्यक्ति का नाम लीजिए जिसे आप वश में करना चाहते हैं सही कहूं तो उसका सिम्रन कीजिए और इस हद तक कीजिए कि उसका चहरा आपकी आखों में उतर आए और उसके बाद आपको इस मंत्र का 21 बार जाप करना है जैसे ही आप इस मंत्र का जाब करेंगे उसके बाद आप सो जाएंगे सुभा जब आप उठेंगे तो आप देखेंगे कि वो व्यक्ति किस तरह पागल हो रहा है आप से बात करने के लिए किस तरह सर्फ औसर्फ आप की सुनना चाहता है अगर कोई माता है तो उनका बेटा सर्फ उनकी आज्या मानेगा किसी और की नहीं सुनेगा अगर कोई पत्नी है तो उसका पती इस तरह उसके आसपास घूमेगा कि बस उसके सिवाद दुनिया में कोई और है ही नहीं अगर आप चाहते हैं ऐसा तो इस मंत्र को ध्यान पूर्वक सुनिए और मंत्र है ओम नमो भगवतेत प्रिलोक चन मम वश्यम करू करू स्वाहा एक बार और मंत्र प्रताती है ध्यान से सुनिएगा ओम नमो भगवतेत प्रिलोक चन मम वश्यम करू करू स्वाहा इस मंत्र का 21 बाव जाप करना है, व्यफ्ति का नाम ले रहा है, भात बहुत ध्यान से सुनियेगा कि हिवड़े पे हाथ रख कर ये पूरी विधी करनी है कोई आपको देखे रहा इस बात का भी ध्यान करना है अगर वशीकरन समझने में कोई समस्या आ रही है, तो आप स्क्रिम पर ये गए नंबर पर कॉल करकर बात कर सकते हैं नमस्कार